गले में भारीपन एक बहुत ही सामान्य समस्या है। मौसम में बदलाव की वजह से अक्सर ये परेशानी लोगों को होती है, खासतौर पर सर्दी, जुकाम, बुखार और गले में इंफेक्शन की वजह से गले में भारीपन महसूस होता है। इसके अलावा कई ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से गले में भारीपन महसूस होता है, जैसे धूल-मिट्टी, बढ़ता पोल्यूशन, ज़्यादा धूम्रपान करना, वायरस और bacterial infection. लेकिन अगर ये समस्या आपको लंबे समय तक है तो ये गंभीर बीमारी का कारण बन सकती है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिरकार गले में भारीपन का कारण क्या है और कैसे इसको आप दूर कर सकते हैं। वायरल और bacterial infection, सर्दी जुकाम की समस्या से काली खांसी की वजह से गले में सूजन हो सकती है। फ्लू की समस्या से भारीपन हो सकता है। धूम्रपान की वजह से, धूल मिट्टी और प्रदूषण की वजह से। अगर घरेलू उपायों की बात करें तो अगर आपको गले में भारीपन लग रहा है तो आप अदरक की चाय यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा कि अदरक की चाय को तैयार करने के लिए एक कप पानी लें, इसे अच्छे से उबाल लें। जब पानी उबल जाए तो अदरक के टुकड़े डालें। इसके बाद पानी को एक कप में छान कर इसमें शहद मिक्स कर लें। इससे गले में भारीपन की शिकायत दूर होगी। इसके अलावा आप शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा कि नियमित रूप से एक चम्मच शहद का सेवन करें, इससे आपके गले को काफ़ी आराम मिलेगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए चैनल से जुड़े रहें और Boldsky को सब्सक्राइब करना ना भूलें।